आज हम Achari Kundru ki sabji बनाएंगे। वैसे तो kundru ki sabji कई तरह से बनाया जाता है, लेकिन आज हम नए तरीके से Achari Kundru ki sabji बनाएंगे।
नमस्कार, आप सभी के मेरे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
सब्जी बनाने के लिए हमने यहाँ पर 1 किलो कुंदरू पानी से धो कर लिया है। सबसे पहले इसको हम काटेंगे। एक बर्तन लेंगे और पूरे कुंदरू को उसी में काट लेते हैं। पहले कुंदरू को दोनों तरफ से काट कर निकाल देते हैं। अब एक कुंदरू में हम 4 भाग करेंगे, तो इस तरह से लंबे लंबे पीस में काट लेते हैं। हम इसी तरह से पूरे कुंदरू को काटेंगे। आप चाहें तो कुंदरू को 2 भाग कर सकते हैं या फिर गोले आकार में काट सकते हैं। एकदम नरम मुलायम ताज़ा कुंदरू है और ताज़े कुंदरू की सब्जी बहुत बढ़िया लगती है। पूरे कुंदरू को हमने काट लिया है। अब इसके लिए मसाला तैयार करेंगे। कढ़ाई में 1 छोटी चम्मच सौंफ डालेंगे, 1 चम्मच राई डालेंगे, 1 चम्मच मेथी दाना डालेंगे, 1 चम्मच जीरा डालेंगे, 1 छोटी चम्मच Kalonji डालेंगे जिसे लोग मंगरेल कहते हैं, 2 बड़े चम्मच साबुत धनिया डालेंगे। अब मसाले को बराबर चलाते हुए इसमें से महक आने तक भूनेंगे। जब मसाला अच्छे से भुन जाएगा तो इसमें से अच्छी खुशबू आने लगेगी। जो इसमें मेथी दाना और सौंफ है, भुनने के बाद इसमें से अच्छी महक आने लगेगी। तो तब तक बराबर चलाते रहेंगे जिससे मसाला कहीं से कच्चा ना रहे और अच्छे से भुन जाए। गैस को हम धीमा रखेंगे। मसाले को हमने भून लिया है। अब इसको एक प्लेट में निकाल कर ठंडा करेंगे। मसाले को रख देते हैं ठंडा होने के लिए। तब तक कुंदरू को रख देते हैं पकने के लिए। कढ़ाई में 2 बड़े चम्मच तेल डालेंगे। ये सरसों का तेल है। तेल को पहले अच्छे से गर्म करेंगे। तेल गर्म हो गया है। अब इसमें 1 छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। इसके बाद पूरे कुंदरू को डालकर तेल में अच्छे से मिला लेते हैं। गैस को हमने मीडियम में रखा है। अब इसको हम ढककर पकाएंगे। कढ़ाई के ऊपर हम ढक्कन लगाएंगे और कुंदरू को 5 से 6 मिनट तक पकने देते हैं। बीच बीच में चलाते रहेंगे जिससे नीचे से जले ना। यहाँ पर जो मसाला हमने भुना था वो ठंडा हो गया है। पूरे मसाले को जार में डालेंगे और इसको महीन पीस लेते हैं। मसाले को पीसने के बाद अब इसको एक बर्तन में निकालेंगे। लगभग 6 मिनट के बाद कुंदरू को देख लेते हैं। यहाँ पर कुंदरू थोड़ा पक गया है, लेकिन पूरी तरह से पका नहीं है। अभी कुंदरू आधा कच्चा है, केवल ऊपर से पका है। तो अब इसमें हम मसाले को डालकर पकाएंगे। 1 चम्मच नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। इसके बाद भुना हुआ मसाला डालेंगे। मसाला ज़्यादा है, पूरा मसाला हम नहीं डालेंगे, केवल 2 चम्मच मसाला डालेंगे।
इसके बाद इसमें हम एक चम्मच अचार का मसाला डालेंगे। ये आम का अचार का मसाला है, इससे सब्जी का टेस्ट बहुत बढ़िया बनता है। इसके बाद दो कटी हुई साबुत लाल मिर्च डालेंगे। आप चाहें तो इसकी जगह हरी मिर्च डाल सकते हैं। सारे मसाले को हम अच्छे से मिलाएंगे। एक चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे। kundru ki sabji सूखी मसालेदार कई तरह से बनाया जाता है, लेकिन हम जो Achari Kundru बना रहे हैं इस सब्जी को आप झटपट से बनाकर रोटी पराठे के साथ खा सकते हैं। अब सब्जी को हम फिर से ढककर पकाएंगे। अब कढ़ाई के ऊपर हम ढक्कन लगाएंगे और सब्जी को मीडियम आंच पर 10 मिनट तक पकाएंगे। बीच-बीच में चलाते रहेंगे जिससे सब्जी नीचे से जले ना। लगभग 10 मिनट पकाने के बाद सब्जी को हम देख लेते हैं। सब्जी अच्छी तरह से पक चुका है। ये Achari Kundru बनकर तैयार है। गैस को हम बंद करेंगे। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया Achari Kundru बना है। आप इस तरह की सब्जी बनाकर रोटी के साथ खाइए या फिर पराठे के साथ खाइए, ये दोनों के साथ अच्छा लगता है। और पूड़ी के साथ भी इसे खा सकते हैं। अगर आप बाहर कहीं जा रहे हैं तो टिफिन में आप इसको ले जा सकते हैं, क्योंकि ये सब्जी जल्दी ख़राब नहीं होगा। तो आप इस तरह से kundru की sabji ज़रूर बनाइए, आपको ज़रूर पसंद आएगा।